इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तपाएं केंदर का आरोब योजना के लिए नहीं लिया गया था अप्रूवल बिना मंजूरी के योजना शुरू करने का आरोख लगा केजरिवाल सरकार ने 22 लाग लोगों के घर तक राशन पहुचानी की योजना बनाई थी केंदर सरकार बोली किसी और नाम से चला सकते हैं योजना बीजेपी अधिक जेपी नडड़ा ने पार्टी महा सचिवों के साथ बैठक की बैठक के बाद पियम मोदी से मुलाकात हुई बैठक में जेपी नड़ा समेथ तमाम नेताओं ने आगामी चुनाओ, पांच राजों में हुए चुनाओ और कुरोना काल में पार्टी का भियान पर अस्वमिक शकी बीजेपी नेताओं ने मोदी सरकार के साथ सालों को कामकाज को जनता तक पहुचाने के लिए भी चर्चा की, मोर्चे के अध्यक्षों के साथ कामकाज कभी और अलिया गया सरकार के कड़े रुख के बाद बैक फूट पर आया ट्वीटर उपराश्टपति विंकायन आईडू के परसनल ट्वीटर अकाउंट पर ब्लू टिक को वापस गोट आया ट्विटर ने मोहन भागवस समित RSS के जादते नेताओं के अकाउंट पर भी ब्लूटिक बहाल किया हंगामे के बाद ट्विटर की सपाई का लंबे समय तक अकाउंट एक्टिव नहीं रहने पर वेरिफिकेशन पॉलिसी के तयात हटाते हैं ब्लूटिक ट्विटर के खिलाफ एक्शन में भरस सरकार आईटी गाइडलाइन्स पालन नहीं करने पर भीजा था तीसरा और आख्री नोटिस सरकार ने नोटिस में कहा ट्विटर ने नियमों के मताविक अभी तक हमें अपने चीफ कंप्लाइंस ओफिसर के बारे में जानकारी नहीं दी है नोटिस में सरकार ने ट्विटर के दफ़तर को लेकर भी सवाल उठाया का ट्विटर ने एक कानूनी फर्म के दफ़तर का पता दिया है दिली में साज जून से और इवन के आधार पर खुलेंगे बाजार और मॉल सीम केज डिवाल ने अरान किया दिली में और इवन्ट में नंबर के हिसाब से खुलेंगे बाजार सुबा 10 बजे से शाम 8 बजे तक बाजार खुले रहेंगे दिली में नीजी दफ्तर 50% मैन पावर के साथ खुलेंगे सरकारी दफ्तरों में ग्रूप A के ऑफिसर 100% अटेंडेंज देंगे दिल्ली मेट्रो साज जून से 50% कैपसिटी के हिसाब से शुरुआत करेगी ई-कॉमर्स कमपनिया भी करते रहेंगी कामकाज दिल्ली पुलिस कमिशनर ने पुलिस उपायुक्तों के साथ बैटक की अनलॉक की प्रक्रिया के दौरान पुलिस के तैयारी का जायसा लिया दिल्ली में मेट्रो टिन अलग-अलग लाइनों पर 5-15 मिनिट के अंतराल पर चलेंगी डियम्यार से न जानकारी भी दिल्ली के मशूर कालकाजी मंदिर को खुला गया शधालों के लिए दर्शन की इजाज़त प्रशाद नहीं चड़ा सकते हैं भाग यूपी के बलंशेर और बरेली में भी अब कुरोना कर्फियू खतम प्रदेश में अब तक 60-60 जिलों से हटा है कुरोना का कर्फियू BMC ने Break the Chain के तहट Unlock की गाइडलाइन्स जारी की केवल तीन काटिगरी के अनुसार मुंबई में छूट और पावंदी रहेगी गाइडलाइन्स के मताबिक लोकल ट्रेनों में सिर्फ आवश्यक सिवाओं वाले कर्मचारी सफर कर पाएंगे मॉल सिर्मा हॉल जिम बद रहेंगे मॉंबई में दुकाने वरकिंग डे में चार वज़े तक खुली रहेंगी वोटल स्रेस्टों को भी आदी सम्का के साथ शाम को चार वज़े तक खोलने की परमिशन दी गई है माराष्ट सरका ने लोकल ट्रेनों की सर्विस की जिम्मेदारी डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को दी है लोकल म्यूसिपल अथॉरिटी से बात करकर ले सकते हैं फैसला मॉंबई मेट्रो सोमवार से अपनी सेवाओं में 30% के बढ़ोतरी करेगी मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना जरूरी होगा मॉंबई के बाजारों में उम्री भीर दादर के मार्केट में उड़ी कुरोना गाइडलाइन्स की धजजियां मॉंबई में यूद कॉंग्रेस के नेताओं ने कोवेट नियमों का पुड़ाई धजियां पेट्रोल डीजल की बढ़ती किमतों के खिलाब प्रदशन करने सड़कों पर उप्रेट महराष्ट अनलॉक होने पर बीजेपी ने की मंदिरों को खोलने की मांग साथी धार में कारेक्रमों के आईजनों की इजासत मांगे तमिल्लाडों पे कुछ छूट के साथ 14 जून तक बढ़ाया गया है लॉगडाउन 30% कैपसिटी के साथ खुलेंगे सरकारी दफ्तर इमाचल प्रदेश में 14 जून तक बढ़ाया गया कुरोना कर्फ्यूट जरूरी से वाए छूट छूट रहेंगी गोवा में 14 जून की सुबह 7 बज़े तक लॉकडाउन बढ़ाया गया सीएम प्रमोच सावंद चानकारी दी इन दोर में कुरोना वैक्सिनेशन सेंटर पर कारे करताओं दोरा जनम दिन मनाये जाने पर माफी मांगी बीजेपी नेता माधूर जैसवाल ने इटावा जेल से जमानत पर छूटने के बाद समाजवादी पार्टी के नेता ने निकाला काफिला नियम तोडने पर पुलिस ने फायार दर्च ली धरमेंदर यादर ने सौसे ज़दा गाणियों के साथ जुलूस निकाला दोसो लोगों पर मुकदमा दर्च हुआ कुरोना के सेकेंड वेब में 646 डॉक्टर्स की मौत इंडियर मेडिकल एसिस्टेशन ने जारी की आँगरा देश में दम तोर रही है कुरोना की दूसरी लैर 24 घंटे में करीब 1,14,000 विमार 2,679 की मौत हुई तमिलाडो में 21,000 से जादा लोग संक्रमित करीब 32,000 लोग रिकवर हुए केरल में कुरोना से 17,328 लोग संक्रमित हुए है 209 लोगों की मौत हुई है करनाटग में कुरोना के 13,800 ने केस सामने आए है विते 24 घंटे में 25,000 से जादा लोग संक्रमित हुए महराश्टर में कुरोना के करीब 14,000 नई केस सामने आए हैं 300 मरीजों की मौत हुई है मुंबई में कुरोना के 866 नई केस 1000 से ज़ादा मरीज ठीक भी हुए आंदुर प्रदेश में कुरोना से 80 मौते हुए हैं 10,000 से ज़ादा नई केस सामने आए हैं दिल्ली में करोना के 1400 से जादा नए मरिज सामने आये हैं और 60 लोगों की जान गई है यूपी में करोना से रिकवरी दर 98% के करीब पहुचा हैं करोना से 120 मरिजों की जान गई है सीम योगी का एलान यूपी में कुरोना पर पूरी तरह से काबू परदेश में 20,000 से भी कम एक्टिव केस है दिली के सीम अवरीद के जिवाल का बयाद तीसरी लहर में रोजाना 35,000 के हिसाब से हो रहे ये तैयारी बच्चों के लिए टास्क फोर्स भी बनाया गया है अखाली नेता सुग्विर सिंग बादल का अमरिंदर सिंग पर हमला का सरकार में विश्वास खो चुके हैं लोग बोपाल में मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चौहान ने राज़ में कोविर संकर्मन के मुद्दे पर समिक्षा वैटक की अधिकारियों से हलात की जानकारी गी मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने भोपाल में आक्सिजन प्लान का उधाटन किया वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये हुआ कारिक है बेज भर में अब तक 23 करोड से जादा वैक्सिन की डोज लोगों को दी गई है 18 से 44 साल के 2 करोड 77 लाख लोगों को वैक्सिन लगी है राजवर केंदर शांसित प्रदेशों को अब तक दी गई वैक्सिन की 24 करोड से जादा डोज स्वास्त मंत्राले ने चानकारी नागपूर में बच्चों पर वैक्सिन ट्रायल की प्रक्रिया शुरू कुछ बच्चों का हुआ है चैन चैन किये गए बच्चों को रईवार दी जाएगी वैक्सिन की पहली डोज मुंबई में 24 सेंटर पर 45 प्लस उमरवालों का वैक्सिनेशन हुआ वैक्सिन के लिए निकाला गया ग्लोबल टेंडर रद होने पर गोली मुंबई की मेयर कहा नौ कम्पनियां गाइडलाइन्स का पालन करने में रही नाकाम मुंबई को वैक्सिन सप्लाइ करेगा डॉक्टर रेडीज लैब मेयर किशोरी पेटने करने जानकारी दी खैदरबाद के हाइटेक्स एग्जिबिशन ग्राउन में आज मेगा वैक्सिनेशन ड्राइव एक सेंटर पर पचास हजार लोगों को टीका लगाने की तैयारी सुबह आठ से रात नौ बज़े तक टीका करन हुआ यूपी में अब तक एक करोड बासट लाग से जादा टीका करन हुआ है पैंतिस लाग पचानमे हजार से जादा लोगों को दूसरी डोज भी लगे है तमिलाडू बीज़पी महिला मोचा की अध्यक जवनाथी श्रीनिवासन की मान तमिलाडू को वैक्सिन का कोटा बढ़ाए की इंदर सरकार कुलकाता म्यूसिपल कॉर्पोरेशन ने वैक्सिनेशन औन वील्स अभ्यान को लॉंच किया है बाजारों में काम करने वालों को लोगों को टीका लगेगा कनाटक में ब्लैक फंगस से अब तक 1784 लोग संक्रमित हुए 62 लोग खी हुए है और प्रदेश के स्वास्त मंत्री ने चानकारी दी लखनों के के जी एम्यू में 24 घंट में ब्लैक फंगस के 11 मरीज भरती हुए तीन मरीजों की जान गई तमेलाडू सरकार ने 12 की बोड परिक्षा रद की नीट की परिक्षा भी टालने की मार थिमाचल प्रदेश में रद की गई है 12 की बोड परिक्षा कुरोना को देखते हुए फैसला हज यातरा को लेकर बोले केंदरे मंतरी मुक्तार अबास नकवी साओधी अरफ के फैस्टे के साथ भारत खड़ा है रूस के राष्टपती व्लादमीर पुतीन का बयार सिफ रूस एक मातर देश है जो एंटी कोवीड वैक्सीन टेक्नोलिजी टांसफर के लिए तैया है ग्रिटेन में 21 जून से लॉंग टाउन हटेगा या नहीं सरकार कर रही है विचार बीते दो महिने से आ रहे है जाना कोरोना के केस ब्रजील में भी लोगों को लग सखेगी कोवैक्सीन भारत किसे कोवैक्सीन के आयाद को मन्सूरी मिली है कोलकाता में बीजेपी दफ्तर के पास 51 देसी बम मिलने से हड़काम बम स्कौर्ड ने डिफ्यूस किया पुलिस मामले की जाच में जूटी बंगाल में बीजेपी नेता शुमेंदू अधिकारी और उनके भाई पर काथी में केस दर्च हुआ टीमसी ने नगरपालिका से रहस सामगरेकी की चूरी कारोप लगाया सुगबीर सिंग बादल ने सीम अमरिंदर सिंग पर बोला हमला का जितने दिन सत्ता में रहेंगे राज्य का उतनी ही तेजी से विनाश होगा सुगबीर बादल बोले पंज़ाब कॉंग्रेस में दरार का नहीं उठना चाते फायदा कॉंग्रेस बीजेपी और आप को छोड़कर किसी से भी गडबंदन के लिए तया ममता बैनर जी ने भतीजे का बढ़ाया कद अविश्क बैनर जी को टीमसी का राश्ट के मासची बनाया शावनी घोष को त्रिनमू लिवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी गई कुनाल घोष को पार्टी का प्रदेश महाचिजे न्यूप किया गया टीमसी नेता पार्ट चैठर जी का बयान एक ब्यक्ती पर पार्टी के एक ही पत की जिम्मेदारी होगी यूपी में 12 जुलाई से पहले कराएं जाएंगे जिला पंच्रायत अध्यक्ष के इलेक्षन महाराष्टे के पुर्वसीयम फर्डवीस ने का अजीत पवार के साथ मिलकर सरकार बनाना गलत था उद्धव ठाक्रे का बयान महामारी के दौर में सत्ता की लालच करना अराजक्ता को जनम देगी विश्व परेवरें दिवस पर प्रधानमंतरी मोदी ने किया किसानों के साथ संगवाद और्गेनिक खेती पर जोग पेम मोदी ने इतनौल को 21 सदी के लिए भारत के लिए बड़ी प्राथमिक्ती बताया पेट्रोल में 20 परसन एतनौल मिलाने का लक्षिफ 2025 में हसिल होगा विश्व परेवरें दिवस पर पस्षिब मंगाल का हावडा व्रेज हरे रंग की रोशनी मनाया प्रदर्शन कारी किसानों ने मनाया संपून करांती दिवस करोना नियमों की धज्जियां उड़ाए किसान कानून के खिलाब पंचाब में किसान यूनिंस का प्रदर्शन हर्याना के सीम खटर ने प्रदर्शन कारी किसानों को चितावनी दी तह कानून रवस्था की हालाद बिगडी तो कारवाई होगी वारत चिन विवाद पर बोले रूस के राश्टरपती पूतीन, मोदी और सीजिन पिंक जिम्मधाने ता विवाद सुलजाने में सक्षम पूतिन ने कहा कोई शेत्रिय ताकत भारत रूस के मामलों में दखल ना दे जम्मू कश्मीर के कुलगाम में एक गाड़ी में मिला हत्यारों का जखीरा दो लोग गिरफतार हुए शिनगर में आतंकियों के साधिश नाकाम पूलिस पोस्ट के पास बॉक्स में रखे थे आईडी को डिफूस किया गया बश्यमंगाल के 24 परगना के भाट पारा अलाकी में बदमाशों ने जम कर बंबाजी की कई घरों और दुकानों में तोड़फोर की मौके पर पुलिस बलताना मर्याना के रोतक में कथित संपत्ती विवाद में एक अग्याथ शक्स ने महिला की हत्या की पुलिस जमीनी विवाद के अलावा दुस्से पहलू की जाच कर रही नाकपूर में सोशल मीडिया पर वीडियो देख 19 साल के लिवाद के ने बनाया बिल्डर के परिवार को बंदक पुलिस ने सभी को रेस्क्यू किया यूपी के शामली में च्यूवेल से पानी पीने पर मासूम कटिले तार से बांद कर बेरह में से पीटा गया रोपी गिरफतार जमो किश्मीर के रामबन में खाई में गिरी कार हाथसे में पांच लोगों की जान लेगी बिंड में नैशनल हाईवे पर ट्रेलर के नीचे दबने से बाइक सवार की मौच, चिंगारी भड़कने से मोटर साइकल से ट्रेलर की केविंच चल कर खा खुली फिर दूशित होने लगी है यमुना नदी, दिल्ली के कालिंदी कुंच के पास यमुना में तैरते दिखाए दिये जरीले चार मुंबई के दादर इलाके में तेर रा, जमाचम बारे, श्पेडर रोट पर भी बरसे बादल मुंबई वासियों को मिली गर्मी से रहा रिता चीन के एबी में कोईला खदान में हुआ विस्पूर्ट, दो लोगों की मौत, छे लोग अभी भी भी लापता जर्मनी में तेज हवा के साथ भारी बारिश ने मचाए तबाई, सड़के पानी में डूबी, कई घरों को पहुँचा नुकसा, कई जगे लैंग्सलाइड शिलंका में भारी बारिश ने मचाए तबाई, कई अलाके डूबे, छे लोगों की मौत, पांच दोगडा बता फ्रेंच ओपन के चौथे राउंड में पहुँचे राफेल नडाल, नुवाग जोपूविच की बोरिंस को हरा कर चौथे दौ़ में पहुँचे नमस्ते मैं हूं मिनाक्षी जोशी, वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूले, जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ